Hello guys, welcome back to our channel. तो याद से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ दोस्तों आप सभी के लिए neet 2021 के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के सीरीज biology और केमिस्ट्री के। इसमें कई सारे ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो कि प्रीवियस ईयरली आस्क्ड क्वेश्चंस होंगे, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो कि शायद आपने पढ़ा होगा, बहुत सारे क्वेश्चंस नहीं पढ़े होंगे। याद रखना, छोटे छोटे वीडियोस बनाऊंगा, पाँच मिनट छः मिनट के अंदर सारी चीज़ें कवर करेंगे। दस से पंद्रह क्वेश्चन हर सेशन में करेंगे। पहला सेशन है, दस क्वेश्चन के साथ स्टार्ट कर रहे हैं। अगर आप पहली बार आ गए हो हमारे चैनल पर घूमते फिरते, यार मेक श्योर आप सब्सक्राइब कर लो, प्रेस द बेल आइकन, क्योंकि इस तरह की सीरीज पूरे नीट एग्जाम तक चलती रहेगी। उसके अलावा नीट से जुड़ी भी जितनी भी जानकारी है सारी हमारे चैनल पर अवेलेबल है, जाओ फटाफट से देख सकते हो। स्टार्ट करते हैं हमारा क्वेश्चन को, आप देख सकते हो फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, if a primary root continues to grow which type of root system it is known as. तो जिसमें प्राइमरी, ध्यान से देखो क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़ोगे तो आपको पता चल जाएगा। यहाँ पर सेकेंडरी, प्राइमरी, और यहाँ से आप इजीली इसको आइडेंटिफाई कर सकते हो। तो देखो प्राइमरी रूट में जो ग्रोथ कंटिन्यूअस होता है उसको क्या कहते हैं, they are known as tap root, right. तो tap root will be the correct answer. Second question very very important, मैं बता दूं वीवीआई क्वेश्चन है ये, सीबीएसई पीएमटी मतलब आपके आईपीएमटी 2000 में नहीं पूछा, उसके बाद भी कई बार पूछा गया। तो न्यूमेटोफोर्स जो है वो अकर होता है किन प्लांट में, बहुत सारे ऑप्शन दिए हुए हैं आपको। तो करेक्ट आंसर होगा गाइज, ध्यान से देखो मार्सी सॉइल और सेलाइन मार्सी सॉइल में बहुत ही मार्जिनल डिफरेंस है, बट करेक्ट आंसर है, या फिर कह लो आप बहुत ही क्लोज आंसर है, that is saline marshy soil. क्या होता है basically in plants growing in salty marshy या फिर मार्सेस कह सकते हो, some branch of tap root grows vertical, right. उसके बाद वो क्या होता है, उसके बाद वो वर्टिकली किस तरफ, अपवर्ड डायरेक्शन में जाते हैं, ठीक है, upward direction to the air and forms horizontally secondary roots. So basically they are pneumatophores, right. तो saline marshy soil will be the correct and perfect answer, alright. बाकी कोई भी क्वेरी हो या किसी क्वेश्चन में आंसर में कुछ मिस्टेक कर जाऊं तो कमेंट्स में आप हमें जरूर बता सकते हो। Coming to the third question, root या फिर roots developing from plants part other than radicals are known as, what are that type of plant called, ठीक है, जिसके अंदर क्या होता है, रूट जो होता है वो डेवलप होता है प्लांट के अदर पार्ट से, ठीक है, रेडिकल को छोड़ करके। Very simple, adventitious, right, adventitious root कहते हैं अपन, ठीक है। फॉर एग्जांपल मोनोकॉटिलेडन प्लांट की बात करें तो radicle die immediately after the germination of seed, और बाद में क्या होता है, रूट अराइज करता है अदर पोर्शन से, मान लो आप स्टेम से करता है, लीव से करता है, तो ऐसे केसेस को एडवेंटिशियस रूट कहते हैं। Coming to the fourth question, देखो न्यूमेटोफोर से फिर क्वेश्चन आ गया, तो इसी तरह से घुमा फिरा के क्वेश्चन आता है। देखो 2001 एनसीईआरटी भारतीय विद्यापीठ 2001, एएमयू में 2009 में पूछा गया है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है? न्यूमेटोफोर्स किस में पाया जाता है? आपको चार एग्जाम्पल दिए गए हैं, टीनोस्पोरा, पाइनस, राइजोफोरा या फिर ऑप्शन डी। बहुत ईजी क्वेश्चन होने वाला है, मुझे लगता है अभी तक मेरे क्वेश्चन पढ़ने तक आपने आंसर भी कर दिया होगा। यस, राइजोफोरा। क्यों? क्योंकि ये मार्शी एरिया में ग्रो होता है और खास करके इसमें एक्सचेंज ऑफ गैसेस के लिए क्या होते हैं, पोर्स बने होते हैं, छिद्र बने होते हैं। चलिए पांचवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और उड़ीसा जेई सीपीएमटी का सवाल है, outer covering of epiphytic root is called as. Question number five, correct answer क्या होगा? वेलामेन। ठीक है, velamen is the outer covering of epiphytic root. AIIMS 2012 का सवाल, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एम्स 2012 का सवाल। Which of the following is correctly matched? आपको मैचिंग देखना, और इस तरह के सवाल हर साल बहुत ही ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो करेक्ट मैच कौन सा है? तो यार देखो, मॉन्स्टेरा फाइब्रस रूट गलत, बेसिल प्रॉप रूट्स ये भी गलत है। अब देखो दलिया और डेलिया बोलो जो भी पढ़ लो, या एजारडिकाटा, एजारडिकाटा में एडवेंटिशियस रूट नहीं होता है, ध्यान दो, एडवेंटिशियस रूट नहीं होता है। तो करेक्ट आंसर कौन सा है हमारा? Option number B, that is dahlia, बिल्कुल फैसिकुलेटेड रूट होता है। अब आप बोलोगे फैसिकुलेटेड रूट क्या होता है सर, ये बता दो। देखो एडवेंटिशियस रूट का ही मॉडिफिकेशन है, जो स्वॉलन एडवेंटिशियस रूट होते हैं ना, स्वॉलन मतलब फूल से जाते हैं, स्वॉलन एडवेंटिशियस रूट्स होते हैं और इनका साइज या फिर आप कह लो शेप डेफिनेट होता है बेसिकली। और ये कहाँ से जन्मते हैं? Base of the stem, arises from base of the stem, और ये कहलाते हैं fasciculated root, and this is the case in dahlia, right. तो सिक्स का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। थोड़ा लेवल तो रहेगा, एम्स का क्वेश्चन था guys. Question number seven, conical fleshy roots occur in, basically conical fleshy roots occur in, किन में कॉनिकल फ्लैशी रूट पाया जाता है? नाम से क्लियर हो जाएगा conical. The correct answer is carrot, right, carrot is the correct answer. ठीक है, आपको पता है टैपरिंग एंड्स होते हैं। आते हैं आठवें नंबर क्वेश्चन की ओर। Napiform roots are recorded from, बहुत ईजी है जब आप स्टार्ट करते हो इस चैप्टर को, ठीक है, मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स, तो सबसे पहले आपको रूट स्टेम्स बारे, के बारे में पढ़ाया जाता है। तो आठवां नंबर प्रश्न है, इनमें से कौन सा नैपीफॉर्म रूट का एग्जाम्पल है? Correct answer will be beet. ठीक है, आइए चलते हैं अपने नाइन्थ क्वेश्चन की ओर। बीएचयू का क्वेश्चन और कई बार उसके बाद भी पूछा गया। Fusiform roots are found in, question number ninth है, fusiform roots are found in what? Correct answer would be Raphanus sativus, right. देखो ध्यान से देखोगे आप, fusiform root, different type of roots आपको पढ़ने हैं, ठीक है। तो इसमें एक एग्जांपल आपका फ्यूजीफॉर्म रूट है। अब जो भी स्टोरेज रूट होते हैं जो कि ठीक है narrow towards the base as well as the apex, ठीक है, स्पिंडल शेप का होता है। तो ये बेसिकली एग्जाम्पल किसका है? रैफिनस सटाइवस। सारे साइंटिफिक नेम दिए गए हैं।
और मैं यहाँ पर इसका कॉमन नेम भी नहीं बताऊंगा, अगर आपको लगता है डाउट तो आप गूगल जाके करो, अदरवाइज सारी चीज़ अगर आपको बता दी जाएंगी तो फिर आप अपने एंड से कोई भी मेहनत नहीं करते हो। टेंथ नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आप fibrous root system is better adapted than tap root system. एक तरह से डिफरेंस हो गया दोनों का। क्यों फाइब्रस रूट बेटर अडेप्टेड है टैप रूट के कंपैरिजन में? करेक्ट, इन दोनों के बीच में कौन सा डिफरेंस या फिर कौन सी बात सही साबित करती है? तो देखो स्टोरेज ऑफ फूड को लेकर के बिल्कुल नहीं आप कर सकते हो। करेक्ट आंसर होगा anchorage of plant to the soil. I hope it is clear. अगर नहीं क्लियर है तो मैं एक्सप्लेन आउट कर देता हूं, but correct answer would be option B, anchorage of the plant to the soil. Absorption और ट्रांसपोर्ट दोनों फैक्टर नहीं होंगे दोनों के डिफरेंस के बीच में। अब बेसिकली क्या होता है ना, they are thin threads like adventitious root जो कि ऑफन डेवलप करते हैं ग्रुप्स में। फाइब्रस रूट क्या होता है ना, बेटर फर्म देती है, पकड़ देती है पौधों को, एंकरेज देती है, जो कि टैप रूट नहीं दे पाता है। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट है पकड़, मतलब मजबूती, जो होल्ड होता है वो काफ़ी स्ट्रांग देती है fibrous root. So anchorage of the plant to the soil, मिट्टी से जो उनका पकड़ होता है उसके लिए देखा जाए तो जो फाइब्रस रूट सिस्टम है that is much better in comparison to tap root system. So I hope it is clear with everyone. And guys, इसी तरह के सेशंस डेली होते हैं, तो मेक श्योर आप चैनल को लाइक कर देते हो, वीडियो को लाइक करते हो, कमेंट कर दो अपनी क्वेरी, वीडियो कैसा लगा, शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब तो कर ही सकते हो। अगर सब्सक्राइब नहीं करोगे तो नेक्स्ट वीडियो से आपको इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाएगी। And all the links will be in description, so check out for Pdf and everything in description, ताकि आपको सारी जानकारी डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगी। सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thanks a lot for watching this complete video. I hope you enjoyed the video. See you again in a new video in the next part of this. सारे चैप्टर्स को कवर करेंगे आपके नीट एग्जाम से पहले, सो मेक श्योर आप सब्सक्राइब कर लेते हो। Thanks a lot for watching this complete video. See you again in a new video.